Hi friends, welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो फ्रेंड्स, आज हम एक नई मेडिसिन का रिव्यू देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास alkof है, alkof ऑरेंज cough syrup. तो फ्रेंड्स, ये एक बहुत अच्छी दवा है आपकी गीली खांसी के लिए, बलगम वाली खांसी जो भी आपको होती है। तो फ्रेंड्स, ये सूखी खांसी के लिए नहीं है, ये ओनली बलगम वाली खांसी के लिए है। तो फ्रेंड्स, इसमें ये 3 कॉम्बिनेशन से बना है, 3 कंटेंट कॉम्बिनेशन है इसके अंदर। तो इसके अंदर फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा जो कॉम्बिनेशन है इसका, सबसे बड़ा कंटेंट इसका guiphenesin है, इसमें 50 mg है और टर्बुलाइन है और साथ ही में ब्रोमेक्सिन है 2 mg में। तो फ्रेंड्स, आप इसको बलगम वाली खांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको इसे लेने से पहले डॉक्टर की पर्ची होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिना प्रिस्क्रिप्शन के आप इसे बिल्कुल भी नहीं ले सकते। और इसकी खुराक जो है ये अवधि के अनुसार चलती है। जैसे आपको डॉक्टर जितना भी लिख के दे उस हिसाब से आपको इसे लेना है। 8 दिन 10 दिन, तो आपको जितना भी डॉक्टर लिख के दे, दिन में से 2 बार 3 बार आपको जैसे लिख के दे आप उस हिसाब से लीजिएगा। ये इसका मेजरमेंट कैप है, इस हिसाब से आपको डॉक्टर्स लिख के देंगे हमेशा। तो ये अभी मैं दिखा रही हूँ यहाँ पर 5 ml और 10 ml में है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो अगर आपको डॉक्टर लिख कर दे रहे हैं 5 ml के लिए दिन में 3 बार, तो मैं इसे आपको सजेस्ट करूँगी कि आप जब भी इसे पहली बार लें तो थोड़ा सा संभल कर लीजिएगा, क्योंकि इससे आपको नींद आ सकती है, चक्कर आ सकते हैं और इसकी ज़्यादा डोसेस होने पर आपको साइड इफ़ेक्ट इसके दिखाई दे सकते हैं। तो अगर आपकी बॉडी इसे रिस्पॉन्ड नहीं करती है किसी भी वजह से, तो आप इसे थोड़ा सा समझ कर लें। और जब भी आप अगर 5 ml आपको दी जा रही है इसकी dose, तो आप इसे सबसे पहले 2.5 ml लीजिए, क्योंकि आपकी जो भी आपको दी हुई है इसकी डोसेज उसे थोड़ा सा कम लेकर आप देख सकते हैं कि अगर आपकी बॉडी पर ये कोई भी बुरा असर डाल रही है तो आप इसको बंद कर दीजिए, मत लीजिए। तो फ्रेंड्स, इसमें जो है bromehxin जो है एक म्यूकोलिटिक है, जो आपकी म्यूकस मतलब बलगम को बिल्कुल पतला कर देता है और चिपचिपाहट को कम करता है बलगम की, जिससे कि आपके बलगम्स जो है वो आपके खांसने के थ्रू, थूकने के थ्रू निकल जाते हैं और आपको सांस लेने में आराम देती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप डायबिटिक हैं, आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, शुगर की प्रॉब्लम है, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा मीठा है सिरप, तो आप अपनी शुगर को ध्यान में रखिएगा। शुगर आप मेजर करते रहिएगा इसे लेने के दौरान जो भी है। तो फ्रेंड्स, आप अगर आपकी खांसी एक पूरा सप्ताह चल रही है, इसे लेने के बाद भी अगर आपकी खांसी बंद नहीं हो रही है, पूरा सप्ताह ये चल रही है, तो आप प्लीज़ डॉक्टर को दिखा लीजिए, क्योंकि कोई भी खांसी जो है सप्ताह से ऊपर चली जाती है तो थोड़ा सा फिर इसे MEDICINES चेंज कर कर देने पड़ते हैं या फिर और भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर इसे लेने के बाद भी आपकी खांसी एक सप्ताह तक चलती है तो आप प्लीज़ इसे डॉक्टर को फिर से एक बार दिखा लीजिए। सो फ्रेंड्स, अगर आप लीवर और किडनी के पेशेंट हैं तो भी आपको बहुत सावधानी से इस दवाई का प्रयोग करना है। इसकी MRP की बात करें तो इसकी 45 रुपीज़ MRP है 75 ml की, ठीक है। और 60 ml की इसकी MRP 38 rupees है।
और साइड इफ़ेक्ट की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो इसके साइड इफ़ेक्ट कॉमन है, तो आपको उल्टी, पेट दर्द, पसीना आना, चक्कर आना, सर दर्द और स्किन पर अगर आपकी रैश दिखे, और इसे ज़्यादा लेने से आपको हाइपोग्लाइसीमिया से जो होता है थरथरी होती है, कपकपी होती है शरीर में, आपको पसीना आना लगता है, बस ऐसा कुछ हो जाए तो इसे आप बंद कर दीजिए। आपकी दिल की धड़कन थोड़ी सी तेज़ हो तो इस तरह के कोई प्रॉब्लम अगर आपको आए तो आप इसे बंद कर सकते हैं तुरंत। और इसके बाद आप डॉक्टर को दिखा लीजिए कि इसे लेने के बाद आपको इस तरह की प्रॉब्लम आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसका रिव्यू अगर आपको अच्छा लगा, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। और thank you so much video को पूरा देखने के लिए friends. Thank you friends, thank you so much.